वेल्कम बैक टू माई चैनल खेंग कुमार आज हमारे सामने है टोइटा इटियोष पैट्रोल वैरियंट जिसका हम सस्पेंशन का काम करने वाड़े हैं सस्पेंशन में क्या क्या खत्म है इसके मैं बता देता हूं अभी इसके फ्रेंट शोकर सस्पेंशन आरम सोकर माउंट और शोकर की जो प्लेट होती है उपर की तरफ से कहां पर लगी होती है इस वाड़े एरिये की उपर यह दोनु प्लेट भी चेंज करेंगे सोकर खोलेंगे अभी तो वीडियो के एंट तक जरूर बने रहे हम टोइटा के जैन्वन स्पेर पार्टी इसमें यूज करेंगे और क्या कुष कुष कोष्ट आने वालिये कितने किया है सुस्पंसेन आरेन कितने किया है मैं टॉटल आपको बताऊंग और क्या प्रोसेस ओते हैं उसको चेंजिंग करने की कैसे चेंगे जाते है, पूरा मैं सब कुछ आपको इस वीडियो में दिशाएंगा का अट आगे से सस्पेंशन इसके बहुत जद आवाज कर रहे थे कर दो कि अभी हमने इसके दोनों तरफ के सोकर खोल लिए और इसके अंदर पहले कौन से सोकर लगे हुए है यह देख सकते हुआ मोन रो और इस साइड भी मोन रोई है सेम अभी हम इसको खोल लेंगे और खोल के चेक करते हैं माउंट बिल्कुल खतम है इसके सोकर गे यह देख सकते हो आप अभी दिखाऊंगो नए और पुराणे में क्या डिफ्रेंस है सोकर के अंदर भी माउंट के अंदर भी अब हम इसको खोल लेंगे कोल के दिखाते हैं हम आपको चलो वए लगाओ फटा फट से यह पूलर है स्प्रिंग पूलर इनका क्या काम होता है इनको हम शोकर के उपर लगाएंगे और जो स्प्रिंग है इनको पुछ कर लेगा दबा लेगा ताकि इसली शोकर निकल जाए अब हम इसको खोल रह इस वाड़े बोल्ट को खोल लेंगे सोकर बाहर आ जाएगा और स्प्रिंग एज़िटीज रह जाएंगे अगर बिना फुलर लगाए अगर हम सोकर खोलने कोशिज करते है तो स्प्रिंग इतनी हाई पावर को होता है बहुत उपर जंप कर सकता है किसी को नुक्सान भी हो स मांट निगल चुका है बेरिंग देखो बाई यह बेरिंग होता है जब हम रोटेट करते हैं यह सोकर की प्लेट है सोकर दिखेने में बिल्कुल सही है बाकी जब हम गाड़ी अगर रफ रोड पे लेखे जा रहे हैं हलके से गड़े में जारतू गाड़ी पूरी तरह से आवाजगर दबावे इसको उल्टा कर गए अच्छे से ग्रीसिंग वागर लगा के मत अथा बेरिंग बेरिंग लेटा ले ऊपर से और को अब सोकर लेके अता हूं में जो इसमें उने फिट करने टोट आगे हमारे पास इसके सोकर और सस्पेंसर नारम और सोकर माओं इसका दूंको मांट आप देख सकते हो तोटा गे जयान अफर मार्किट जब भी वालत आते हैं तो इन पर रेट कटिंग होती है कि अ मांट यहां हमारे सोकर टोटा और यहां पंडर निकाड यहीं सोकर 148 तॉनु आhorn यहां पर लिख्खा हुए है दबाओ बैसको दबाना एक बार ना ना यासे नहीं सिद्धा गर के हाथ से ही कितना टाइट दब रहा है और वो जो दबाया था पहले वो दबा के दिखा एक बार पुराने वाला मैं आला यह वाड़ा विल्कुल फिरी चला गया है और यह वाड़ा देख सकते हुआ ओक्के विल्कुल इसका प्रेशर काम ओचुका है आप देख सकते हुए दोनों में डिफ्रेंस एक बार और दबाओ दिखाता हूं मैं दोनों का वह बिल्कुल फिरी दब रहे है और ये वाड़ा थोड़ा हाड दब रहे है अब छोड़ दो गट कि यह कितनी जल्दी उपर आ रहे है और वो देखा है अब में फिटिंग करेंगे शोकर को और फिर गाड़ी चला करके फिर आपको दिखाता हूं क्या मज़ा है सस्कंफन का क अब करने के वाड़ी में और आवाज कितनी है नहीं है खतम हो गई वह सारी चीज आभी में आपको चेक कराऊंगा गाड़ी में और डिफ्रेंस दिखा देता हूं जो सोकर के जो माउंट है उन दोनों में डिसेंस क्या है यह देखो वाड़ा इतना जादा दब चुक है इस अब देख सकते हो कितना नीचे है माउंट चेंज करेंगे हम इसके इसके उपर फिटिंग करके क्रिसिंग लगा रहे हैं इस तुपर कि नए माउंट लगा दिया है स्प्रिंग हमारे खराब नहीं होते हैं स्प्रिंग किस पोजिशन पर खराब होते हैं या तो बैंड हो जाए गाड़ी कहीं जादा गड्डेम टूट कि स्प्रिंग बैंड हो गया या तूट गया उस पोजिशन पर स्प्रिंग चेंज हो जा करती है विदाउट स्प्रिंग मांट हमने चेंज कर दिया गर बैरिंग के अंदर ग्रीशिंग कर दिया है कि मैं इसको एक बर कसवा देता हूं थोड़ा सो हमारे एक सोकर रेडी हो चुक है दूसरा हमने भी खोले हैं दूसरे वाड़ा गोर दिखा वाई क्या कंडिशन है ग्रीश लगाने से पहले एक बाद दूसरे सोकर दबाले पटा पट आपट आइस पिल्कुल फ्री एक दम जब हम इसको कुछ करने तो बिल्कुल फ्री जा रह अब दूसरा वाड़ा नए वाड़ा निकालोगा नए वाड़ा यह रहा हुआ इसमें किसी तरह की कोई अवाज नहीं है प्रेसर देख सकते हो आप मैं इस लिए डिफ्रेंज दिखा रहा हुँ ताकि नए पुराणे में फरक पता लग जाए सोकर गंदर क्या फरक होते हैं अब उसकी हम फिटिंग करेंगे वह कि दोनों सोकर हम नहां है मैं चेन्ज कर दिया है अब आप हम क्लीन कर रहे हैं स्प्रिंग को डिजल से अभandel बनात है तो खुलने के बाद हम इसको खुलेन करी देते हैं वार बार तो खुलता निए क्लिञिंग के लिए कि अज़ कि नए दोनों सोखर हमने फिट कर दिये हैं पुराने वाले यहां पर हैं दोनों सोखर मांट हमने चेंग कर दिया है यह दूसरा सोकर माउंट in जयरा है चीज कोई भी डलावाटो की टोड्य-पार्ट, जाथ यावक को या आप नियुक्त निहीं होती है तो में रिक्मेंट रूंगा गारी के अंदर यहाप काम कराएं तो जैन् वन पारट Yeah. पार्टी लगाए बाकि युसके इलावा जैसे आप मोंरो के निकले तो आप आफ्र-मार्किट मोरो के भी लगवा सकते में रिक्मेंट करूं मोंऑरो भी लगवा सकते मोंगो और गैब्रियल ही मैनुफेक्ट्रिंग कर रही है तो काफी अच्छी से कम्पनी है इसलिए यह OEM के अंदर आती है औरिजिनल एकुमेट मैट्रियल के अंदर यह प्रोडेक्ट सप्लाई हो रहे हैं कंपनी के अंदर कि अच्छे से वहां पर हमारे दोनों सस्पेंसेन आरम रखे वे जिसको भी हम लगाएंगे दिखाता हूं उन सस्पेंसेन आरम के अंतर क्या हो रहा था क्यों हम इनको चेंज कर रहे हैं कि पहले हम सोकर फिट करेंगे फिर मापको आरम दिखाऊंगा क्या कंडिशन थी आरम की हमने इसकी नई कट हो रही उपर वाली जो प्लेट होती है बोड़ी के उपर की साइड जो लगती हो हमने चेंज कर दिया प्लेट यह में टोयटा की जैन वन नहीं मिली सो आपके सामन हमने जो भी कंपनी की है एडिन करके कुछ कंपनी है इसको लगा रहे हैं और इदर की तरफ से हमारे शोकर की फिटिंग चल रहे है हमने इसके दोनों आरम खोल लिए और कंडिशन क्या आरम की यह वाले बुस्से ही है बस यह इदर से गता हुए सबसे बड़ी मेन प्रोब्लम कहां से थी इस वाले बुस्से यह जो गैप दिख रहे हैं यहां के एरिये से बिल्कुल खतम हो चुका इदर के तरफ से देख सक रही है इस न सबसे बड़ी प्रोब्लम किया थिए जब भी हम ब्रेक लेते हैं तो यह बाड़ा इसा जहां लगा होता है सेंटर में तो टायर जब भी आम बेक लेतो तो आगे पिछे मुमेंट करता है ब्रेक लेनी कवैसे और अब आ जाती काफी ज्यादा इसकी पोजिशन और चलते नहीं है अब इसके नए सब्सक्राइब चेंज कर रहे हैं जो कि टोईटा के जैन वन है यह देख सकते हो तो निया से देख सकते हो और एक वाला रहा है और और इनको चेक करेंगे चेंज करके फिर इसके अलाइमेंट कराएंगे अलाइमेंट कराके फिर चलाके चेक करते हैं गाड़ी को क्या पोजिशन है